डियर स्टूडेंट्स, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का। बच्चों, ये Class 7 का हिंदी बुक है, Ch 14 है और इस चैप्टर का नाम है सूर के पद। तो यहाँ पे सूरदास के रचनाओं को दिया हुआ है। सूरदास श्री कृष्ण की भक्ति में लीन रहते थे और उनकी रचनाओं को ही रचते थे। वे श्री कृष्ण के बहुत बड़े भक्त थे। तो यहाँ पे उनकी ही रचनाओं को दिया हुआ है। तो आइए हम लोग इसको पढ़कर समझते हैं। यहाँ पे फर्स्ट पार्ट में दिया हुआ है, खेलन में को काको गुसैया, हरिहारे जीते श्री दामा, बरबस ही कत करत रिसैया, जाति पाति हमते बड़ नाही, नाही बसत तुम्हारी छैया, अति अधिकार जनावत आते, अधिक तिहारे हैं कछु गैया, रूठही करे तासों को खेले, रहे बैठी जह तह सब गवैया, सूरदास प्रभु खेलियोई चाहत, दाऊं दियो करी नंद दुहैया। कवि सूरदास जी श्री कृष्ण को अपना प्रभु मानते हैं और उन्हीं की उपासना करते हैं। उनका पूरा जीवन श्री कृष्ण की भक्ति और श्रद्धा में बीता है। वे उन्हीं की लीलाओं की रचना किए हैं। ये उस समय की बात है जब श्री कृष्ण अपने बाल सखाओं के साथ खेल रहे हैं और हार जाते हैं, उनके मित्र जीत जाते हैं। ऐसे में श्री कृष्ण अपने मित्रों को दांव नहीं देना चाहते तो उनके मित्र उनसे रूठ जाते हैं। वे कहते हैं कि खेल खेलने में कोई किसी का स्वामी नहीं होता, तुम हार गए हो और श्रीदामा जीत गया है। श्रीदामा का अर्थ सुदामा, जिसको सुदामा हम लोग कहते हैं। फिर झूठ मूठ झगड़ा क्यों करते हो? जाति पाति में भी तुम हमसे बड़े नहीं हो और ना ही हम तुम्हारी छाया में बसते हैं। तुम अत्यधिक अधिकार इसलिए दिखलाते हो क्योंकि तुम्हारे पास, तुम्हारे घर में हमसे अधिक गायें हैं। जो रूठने रुठाने का काम करे उनके साथ कौन खेले। सूरदास जी कहते हैं कि मेरे स्वामी तो खेलना ही चाहते थे, इसीलिए नंद बाबा की शपथ खाकर कि मैं फिर ऐसा कभी नहीं करूंगा, झगड़ा नहीं करूंगा, ऐसा कहते हुए वे दांव दे देते हैं। तो इसके अगले पार्ट में देखते हैं। ये है दूसरा पार्ट। शोभित कर नवनीत लिए, घुटरुन चलत रेणु तन मंडित, मुख दधि लेप किए, चारु कपोल लोल लोचन, गोरोचन तिलक दिए, लट लटकानी मनु मत मधुपगन, मादक मधुही पिए, कंठुला कंठ वज्र केहरी, नख राजत रुचिर हिये, धन्य सुर एको पल या सुख का सतकल्प किए। सूरदास जी इन पंक्तियों में श्री कृष्ण के बाल रूप का वर्णन किए हैं, जब वे बहुत ही छोटे थे और अपने घुटनों के बल चलते थे। एक दिन श्री कृष्ण ताज़ा ताज़ा माखन एक हाथ में लिए और अपनी बाल लीला करने लगे।
उनके नन्हे से हाथ में ताज़ा माखन शोभायमान है और वह उस माखन को लेकर घुटनों के बल चल रहे हैं। उनके शरीर पर रेणु अर्थात धूल लगी है, मुख पर दही लिपटा है। उनके गाल सुंदर तथा नेत्र चंचल हैं। ललाट पर गोरोचन, गोरोचन अर्थात रोली, जिसको रोड़ी हम लोग बोलते हैं, रोली का तिलक लगा है। बाल कृष्ण के बाल घुंघराले हैं। जब वह घुटनों के बल माखन लिए हुए चलते हैं तब घुंघराले बालों की लटें उनके ललाट पर झूमने लगती है, जिससे ऐसा प्रतीत होता है मानो भंवरा मधुर रस का पान कर मतवाले हो गए हैं। उनके इस सौंदर्य की वृद्धि उनके गले में पड़े कंठहार व सिंह नख से और बढ़ जाती है। सूरदास जी कहते हैं कि श्री कृष्ण के इस बाल रूप का दर्शन यदि एक पल के लिए भी हो जाता तो जीवन सार्थक हो जाता, अन्यथा सौ कल्पों तक भी जीवन हो तो निरर्थक ही है। तो यहाँ पे यह चैप्टर समाप्त हो गया है। आइए देखते हैं क्या क्वेश्चंस दिया हुआ है इसमें। सबसे पहले इस कविता में जो शब्द उपयोग हुए हैं वो आसान शब्द नहीं है, तो इसीलिए यहाँ पे अधिकतर शब्दार्थ दिया हुआ है। ये पार्ट वन जो उसका दिया हुआ है उसमें से दिया हुआ है और ये पार्ट टू का शब्दार्थ यहाँ पे दिया हुआ है। तो इसको ज़रूर आप लोग एक बार दो बार पढ़ें। और यहाँ पे क्वेश्चन इस चैप्टर का दिया हुआ है, इन पदों के रचयिता कौन है? तो इन पदों के रचयिता सूरदास जी हैं। तो आपको आंसर स्क्रीन पे आ जाएगा। पहले पद में कौन हारा और कौन जीता बताया गया है। तो पहले पद में श्री कृष्ण हारे और श्रीदामा जीत गए हैं। ग्वालों ने कृष्ण से क्या कहा कि खेल खेलने में कोई किसी का स्वामी नहीं होता। तो इस तरह से इसका आंसर जो है आपको स्क्रीन पे मिल रहा होगा, तो आप उसको पॉज करके लिख सकते हैं। और नेक्स्ट क्वेश्चन है, दूसरे पद में श्री कृष्ण के किस रूप का चित्रण किया गया है? तो दूसरे पद में श्री कृष्ण के बाल रूप का चित्रण किया गया है जब वे घुटनों के बल चलते थे। बाल कृष्ण के हाथ में क्या है तथा मुंह पर किसका लेप है? तो बाल कृष्ण के हाथ में ताज़ा माखन है और उनके मुख पर दही, दधी लिखा हुआ है तो उसका मतलब होता है दही, दही का लेप है। बाल कृष्ण ने गले में क्या पहन रखा है, उसमें क्या क्या है? तो बाल कृष्ण ने गले में एक कंठहार, एक माला पहन रखा है और उसमें सिंह नख पिरोया हुआ है, उसमें लगा हुआ है। तो इस तरह से इसका आंसर, जो सटीक आंसर है, आपको स्क्रीन पे मिल रहा होगा। और थ्री नंबर में यहाँ पे सूरदास के बारे में थोड़ा सा दिया हुआ है, तो इसको आप ज़रूर पढ़ लें, क्योंकि आने वाले क्लास में आप लोगों को जो कवि होते हैं या लेखक होते हैं उनके बारे में लगभग एक चैप्टर जैसा बड़ा आप लोगों को पढ़ने के लिए मिलेगा। और यहाँ फोर नंबर में लिखो, जिसमें सप्रसंग व्याख्या लिखने के लिए, मतलब इसका भावार्थ लिखने के लिए कहा जा रहा है। शोभित कर नवनीत लिए, तो यहाँ पे इसका भावार्थ मैं आप लोगों को दे देता हूँ।
जैसे कि यहाँ इसका आंसर दिया हुआ है, प्रस्तुत पंक्तियाँ सूर के पद कविता से उद्घृत है। सूरदास जी ने श्री कृष्ण के बाल रूप का वर्णन किया है। तो यहाँ पे आपको स्क्रीन में इसका आंसर मिल रहा होगा। और दूसरा पार्ट में जिसमें दिया हुआ है, खेलन में को काको गुसैया, हरि हारे जीते श्रीदामा, बरबस ही कत करत रिसैया। तो इसका भी आंसर मैं आप लोगों को स्क्रीन पे दे दे रहा हूँ। और यहाँ पे भाषा अध्ययन मतलब व्याकरण से, हिंदी व्याकरण से क्वेश्चन दिया हुआ है, अपने अनुप्रास अलंकार की पहचान करनी सीख ली है। नीचे लिखी काव्य पंक्तियों में से अनुप्रास अलंकार छांटो। अनुप्रास अलंकार में एक ही वर्ण से कई शब्द जब बनते हैं कविता में तो उसको अनुप्रास अलंकार कहा जाता है। तो यहाँ पे जैसे क नंबर में दिया हुआ हरि हारे जीते श्रीदामा, तो यहाँ पे हरि हारे ये जो शब्द है यही अनुप्रास अलंकार हो जाएगा। तो हा वर्ण जो है इसमें अनुप्रास अलंकार होगा। उसके बाद ख नंबर में लट लटकानी मनु मत मधुप गन मादक मधुही, तो यहाँ पे ल जो है दो बार यूज हुआ है, लेकिन म म म म म कितना बार यूज हुआ है, तो यहाँ पे म ज़्यादा यूज हुआ है, इसीलिए ये जो है यहाँ से यहाँ तक जो शब्द है ये हो जाएगा अनुप्रास अलंकार, जिसमें माँ की आवृत्ति जो है अधिक बार आया हुआ है, तो माँ की आवृत्ति ही अनुप्रास अलंकार होगा। उसके बाद यहाँ ग नंबर में कठूला कंठ ब्रज, तो यहाँ पे आपको ज़्यादा कौन सा वर्ण यूज हुआ है, क क, उसके बाद यहाँ बीच में क यूज हुआ है, तो इस तरह से क जो है यहाँ पे ज़्यादा रिपीट हुआ है, तो यहाँ पे अनुप्रास अलंकार का वर्ण जो है क ही होगा। तो इस तरह से इसका आंसर आप लिख सकते हैं। तो यहाँ पे सूरदास के जीवन के बारे में और अधिक जानकारी एकत्रित करने के लिए बोल रहा है और इसके बारे में आप पढ़कर उसको और अधिक जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। इसके लिए आपको दूसरे बुक से पढ़ाई करना होगा या फिर आप साइट का उपयोग भी कर सकते हैं, वेबसाइट का। तो यहाँ पे यह चैप्टर समाप्त हो गया है। अगर हमारा यह वीडियो आप लोगों के लिए हेल्पफुल है तो आप हमारे इस वीडियो को एक लाइक जरूर कीजिए और इसी तरह का और वीडियो पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और इसके अगले चैप्टर को पढ़ने के लिए हम लोग अगली वीडियो में चलेंगे। तो नेक्स्ट वीडियो पे चलते हैं।